उत्रफर्देश के यमुना एक्स्प्रेस वे पर एक दर्दनाख हाथसा हुआ है इस हाथसे में कार में सवार पांच लोगों की जिन्दा जलकर मोथ हो गई हाथसा कार और डंपर की टकर के बाद हुआ बताय जा रहा है तकर इतनी भयंकर थी कि वहानों में आग लग गई जिससे कार में देखते ही देखते पांच लोग जिन्दा जल गए आपको बता दे कि हाथसा विपरी दिशा से आ रहे एक कंटेनर के कार में टकराने के बाद हुआ है कार सवार लोग लखनव के बताय जा रहे हैं जो दिल्ली जा रहे थे गटना का पता चलते ही पुलिस मोके पर पहुँची उधर लोगों का कहना है कि पुलिस और दमकल की गाड़ियां भी देर से पहुँची लोग कार के अंदर से मदद के लिए चिलाते रहे लेकिन उन्हें मदद नहीं मिली बताय जा रहे है कि लखनव के नंबर की गाड़ी में सवार होकर पांच लोग दिल्ली जा रहे थे और जब कार यमुना एक्सप्रेस वे पर आगरा के खंदोली इलाके में पहुँची तभी विप्रित दिशा से आ रहे हैं कंटेनर ने कार में टकर मार दी जिससे हाथसा हो गया टकर मारने के बाद कंटेनर चालक वाहन सहीत तेज गती से निकल गया कार और कंटेनर के बीच टकर इतनी तेज थी कि किसी को भी संभलने का मोका नहीं मिला तेज आवाज के साथ कार में आग लग गई और कार के अंदर बैठे सभी लोग जिन्दा जल गए हाथसे के वक्त मुझूद लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दि लेकिन जब तक पुलिस आती तब तक बहुत देर हो चुकी थी कार सभार सभी लोगों की कार के अंदर बूरी तरह से जल कर मोथ हो चुकी थी ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद पर्फेक्ट वेन्यू फर वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजेबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब